नमस्कार। आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज कर्नाटका में एक बड़ी जनसभा में भाषण दिया, जिसमें वो कांग्रेस को झाड़ू से साफ करने के लिए उतरे। पीएम मोदी ने कांग्रेस को भ्रष्टाचार के मुद्दों पर निशाना बनते हुए कहा कि कांग्रेस हमेशा से 85 प्रतिशत कमीशन के साथ जोड़ा गया है। उसने कहा कि कांग्रेस के शाही परिवार भी करोड़ों रुपए के स्कैम के मामले में जमानत पर है। पीएम मोदी ने कांग्रेस को शाही परिवार के बया के बारे में भी निशाना बनते हुए कहा कि वो अपने चुनाव अभियान में बीजेपी के खिलाफ बोल रहे हैं, लेकिन कांग्रेस का खुद का 40 प्रतिशत कमीशन सिस्टम है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि बीजेपी सरकार ने डिजिटल इंडिया के साथ मिलकर गरीबों के खाते में 29 लाख करोड़ रुपए डाले हैं, लेकिन अगर कांग्रेस सरकार होती तो सिर्फ 5000 करोड़ रुपए तक हाई भ्रष्टाचारियों की संपत्ति का कब्जा होता। पीएम मोदी ने कांग्रेस की भ्रष्टाचार के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा सकती है, क्योंकि वो भ्रष्टाचार में खुश रहती है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस कभी भी कोई योजना नहीं बना सकती जो बिना स्कैम के चले। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कांग्रेस के नेता और शाही परिवार के लोग करोड़ों रुपए के स्कैम के मामले में जमानत पर है, इसलिए वो भ्रष्टाचार के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा सकती। पीएम मोदी ने कांग्रेस को भ्रष्टाचार के खिलाफ सख्त कदम उठाने के लिए सदैव तैयार रहने का संदेश दिया और कहा कि बीजेपी हाई सख्त कदम उठा सकती है। इस भाषण के बाद पीएम मोदी ने कांग्रेस के एम मल्लिकार्जुन खड़गे के जहरीली सांप वाले बाया पर भी अपनी राय राखी। उन्होंने कहा कि सांप भगवान शिवा के गले की सुंदरता है और वो देश के लोगों के लिए सांप की तरह है। उन्होंने कहा कि वो कांग्रेस के आक्रोश को समझते हैं क्योंकि वो भ्रष्टाचार के खिलाफ सख्त कदम उठा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि कांग्रेस के आक्रोश की वजह से वो बीजेपी के खिलाफ हो रही है। ये था आज का मुख्य समाचार। क्या आपके पास इस बारे में कुछ कहना है? हमें comment करें और बताएं। धन्यवाद।